हेलो, नमस्कार, वेलकम। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से। आज का टॉपिक है centres of a triangle. Centres का मतलब है केंद्र। एक त्रिकोण में जो भी इंपॉर्टेंट केंद्र हैं उनके बारे में, उनकी प्रॉपर्टीज़ और फॉर्मूले के बारे में हम लोग पढ़ेंगे और फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। थोड़ी सी लंबी वीडियो हो सकती है क्योंकि आठ क्वेश्चन, नौ क्वेश्चन करीब हम लोग सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि कितने centers होते हैं triangles. सबसे पहले इन सेंटर होता है, एक्स सेंटर होता है, सेंट्रॉइड होता है, ऑर्थो सेंटर होता है एंड सरकम सेंटर होता है। ये पांच centers हैं एक ट्रायंगल के, एक एक करके इसको पढ़ लेते हैं। सबसे पहले आता है इन सेंटर, जिससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। इन सेंटर एक ट्रायंगल के सारे एंगल बाइसेक्टर्स को मिला के बनाया जाता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ए डी, बी ई और सी एफ, ये तीनों एंगल बाइसेक्टर्स हैं और ये यहाँ पे जाके आई पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो ये आई क्या डिनोट कर रहा है आपके इन सेंटर को, ठीक है। सबसे पहली बात ये। अब अगर ये सेंटर है तो जाहिर सी बात है इसको सेंटर लेके अगर हम एक सर्कल बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ये हमने इसे सेंटर ले लिया और इस तरीके से सर्कल बना लेंगे। ये सर्कल आपके ट्रायंगल की तीनों साइड्स को छुएगा, टच करेगा, सच that ये तीनों साइड्स एक तरीके से टेंजेंट हो गई और ये आई इसका सेंटर हो जाएगा, ठीक है। तो इस सर्कल को क्या बोलेंगे? इस सर्कल को बोलेंगे इन सर्कल। और अगर मुझे रेडियस चाहिए इस सर्कल का, यानी कि सेंटर से दूरी, इसको मैं क्या बोलूँगा? In radius. इन रेडियस को डिनोट किससे करते हैं जनरली? Are आई से, ठीक है। और इसका एक फॉर्मूला होता है area of the triangle upon semi perimeter. Semi perimeter आप सब अब जानते होंगे, सम ऑफ ऑल साइड्स को दो से डिवाइड कर दीजिए, सेमी पेरीमीटर मिलेगा। और एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर आपके पास है तो आप इन रेडियस डायरेक्टली निकाल सकते हैं। अच्छा, जैसे सेंट्रॉइड में आपको मैंने बताया था मीडियंस जब इंटरसेक्ट करते हैं सेंट्रॉइड बनता है, तो सेंट्रॉइड उस मीडियन को two is to one ratio में बांटता है। उसी तरीके से जो इन सेंटर है वो अपने एंगल बाइसेक्टर वाली लाइन को एक रेशियो में बांटता है। वो रेशियो क्या है उसको मैं समझा दूँ। मान लेते हैं ये ए डी हमारी लाइन है एंगल बाइसेक्टर की, ये ए डी हमारी एंगल बाइसेक्टर है और ये आई हमारा इन सेंटर है। तो ये A I upon I D का जो रेशियो है ये किस तरीके से बनता है, इसके अगल बगल वाली जो साइड्स हैं उनका सम करना है बी प्लस सी, और जो अपोजिट साइड है जिस पे ये एंगल बाइसेक्टर जाके गिर रहा है उससे डिवाइड करना है, B plus C divide by A. बाकी के दोनों रेशियोज भी इसी तरीके से बनेंगे।
ये तो हो गई इन सेंटर की साइड से रिलेटेड या लेंथ से रिलेटेड प्रॉपर्टी। अब जो फोर्थ प्रॉपर्टी है ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है जिससे सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, angle made at the centre, यानी कि कोई भी दो एंगल बाइसेक्टर जो सेंटर इन सेंटर पे आकर इंटरसेक्ट जब करते हैं और जो एंगल बनाते हैं, एंगल ए और एंगल बी का बाइसेक्टर क्या हो जाएगा, यहाँ पे मिलेगा, एंगल बनाएगा। ऐसे ही एंगल बी और सी के बाइसेक्टर या एंगल बना रहे हैं सेंटर पे, और एंगल ए और एंगल सी के बाइसेक्टर यहाँ पे बना रहे हैं सेंटर पे एंगल। ठीक है, एक मैं एग्जांपल के लिए लेता हूँ, मान लेते हैं एंगल ए को यहाँ पे रिफर करते हुए एंगल बी और एंगल सी के जो बाइसेक्टर हैं ये आपके आके यहाँ पे आई पे मिल रहे हैं। ठीक है, केवल इतना फिगर अभी ध्यान रखिए, ये ए है, ये बी है, ये सी है, थोड़ा डायग्राम ऊपर नीचे हो सकता है, गुस्ताखी माफ। इसके बीच प्रॉपर्टी होती है, यानी कि जो दो एंगल्स के बाइसेक्टर्स यहाँ जाकर एंगल बना रहे हैं और ये जो थर्ड एंगल है जिस पे कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है, इन दोनों के बीच में रिलेशन होता है angle B I C is equal to ninety plus A by two. अगर कभी आपसे क्वेश्चन में दिया जाए कि आप बताइए अगर एंगल ए सत्तर डिग्री है और डायरेक्टली आपको बताना हो कि जो बाइसेक्टर्स हैं बी और सी के वो इन सेंटर पे क्या एंगल बनाएंगे या इंटरसेक्ट करके क्या एंगल बनाएंगे, तो डायरेक्टली आप कर सकते हैं ninety plus seventy by two, यानी कि नाइन्टी प्लस पैंतीस एक सौ पच्चीस डिग्री। इसी तरीके से बाकी दोनों एंगल्स के लिए भी आप कर सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और इसे प्रैक्टिस करना ज़रूरी है आपके लिए। इससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए हैं रिसेंट एग्जाम्स में। एक और प्रॉपर्टी है जो स्पेसिफिकली इक्विलैटरल Triangle के लिए है। अगर इक्विलैटरल Triangle है, मान लेते हैं सारी साइड्स इक्वल है, तो ऑटोमेटिकली आपका जो इन रेडियस है उसका फॉर्मूला साइड से रिलेट करके आप बना सकते हैं, side of equilateral triangle upon two root. ठीक है, तो इक्विलैटरल Triangle है तो ये ध्यान रखिएगा, यहाँ से आप इन रेडियस निकाल सकते हैं डायरेक्टली, आपको ऊपर वाले फॉर्मूले पे जाने की ज़रूरत नहीं है, उसी का शॉर्ट फॉर्म है ये। सेकेंड जो सेंटर है वो सिमिलर टू फर्स्ट सेंटर है, इसे हम कहते हैं एक्स सेंटर। ठीक है, इन सेंटर और एक्स सेंटर में फ़र्क क्या है, यहाँ पे आप डायग्राम अगर देख पा रहे हैं तो एक्सटर्नल एंगल बी है और एक्सटर्नल एंगल सी है। ठीक है, ये कैसे बनेगा, जब आप ए बी और ए सी को आगे बढ़ा देंगे। मान लीजिए डी और ई पॉइंट तक हमने इसे बढ़ा दिया इस लाइन को, ये मेरा एक्सटर्नल एंगल बी बन गया और ये एक्सटर्नल एंगल सी बन गया। इनको बाइसेक्ट करने वाली जो लाइंस हैं वो जहाँ पे जाके इंटरसेक्ट करेंगी वो मेरा हो जाएगा एक्स सेंटर, यानी कि ये एक्स मेरा एक्स सेंटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, और ये मैंने जिस तरीके से सर्कल बनाया है ये आपका एक्स सेंटर द्वारा बनाया गया सर्कल है, एक्स सर्कल भी इसे आप बोल सकते हैं। और अगर मुझे रेडियस लेना हो इस तरीके से मैं रेडियस भी नाप सकता हूँ। तो सिमिलर टू इन सेंटर इसके रेडियस का भी एक फॉर्मूला है। अच्छा, इसका सर्कल आप ध्यान दे रहे होंगे, जो तीसरी साइड है, ठीक है, ये तीसरी साइड को भी छूते हुए सर्कल जा रहा है और बाकी दो जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूस कराई गई है लाइन, इनको भी छूते हुए जा रहा है। इस तरीके से कुछ डायग्राम बनता है। आपको इतना डीप में जाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहली बार पढ़ रहे हैं तो आपको ये सारे बेसिक्स जानने ज़रूरी थे। बाकी अगर एक्स सेंटर का क्वेश्चन है, आपको ये फॉर्मूला सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और ये जो सेकंड फॉर्मूला दिया है ये सबसे ज़्यादा। पहला फॉर्मूला क्या है, साइड्स का फॉर्मूला है, रेडियस ऑफ एक्स सेंटर, ठीक है। आप इसको जैसे मन चले आप डिनोट कर सकते हैं, बहुत लोग आर ई से भी कर सकते हैं, मैं आर एक्स से करता हूँ। इसका फॉर्मूला हो जाएगा एरिया ऑफ Triangle, जिसे डेल्टा से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, upon semi perimeter minus A. यहाँ पे ये ए ही क्यों आया है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे नेमिंग दी हुई है, ए बी और सी साइड्स हैं। यहाँ ये ए इसलिए आया है क्योंकि ये जो एक्स सेंटर बनेगा तो जो दो एंगल्स के बीच वाली साइड होगी कंटेंट, उसको हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं, ठीक है, उसको हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं। या आप इस तरीके से भी सोच सकते हैं, जो थर्ड एंगल बच गया उसके अपोजिट जो साइड है उसको हम कंसिडर करते हैं इस फॉर्मूले में, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार ए ही हो, जिस दो एंगल्स के बीच में वो एक्स सेंटर बन रहा होगा वो वाली साइड हम कंसिडर करेंगे जिसको सर्कल छूते हुए जा रहा होगा, ठीक है। तो इन रे इन रेडियस और एक्स रेडियस का फॉर्मूला काफ़ी सिमिलर है, उसमें डेल्टा बाई एस था, इसमें डेल्टा अपॉन एस माइनस। ऐसे ही एंगल्स का फॉर्मूला भी काफ़ी सिमिलर है। इसमें एंगल्स का फॉर्मूला इन सेंटर के लिए 90 प्लस ए बाई टू था, आपको बस ये यहाँ पे साइन चेंज करना है, 90 माइनस ए बाई टू बन जाएगा एक्स सेंटर। यानी कि अगर मैं सेम पैरामीटर रखूँ, एंगल ए 70 डिग्री है, तो एक्स सेंटर इस बार क्या हो जाएगा, 90 माइनस ए बाई टू, यानी कि 90 माइनस पैंतीस यानी कि 55 डिग्री, ठीक है। ये हो गया हमारा एक्स सेंटर। अभी ऑर्थो सेंटर काफ़ी सिंपल है, बहुत कम सवाल इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं। ऑर्थो सेंटर जहाँ पे सारे आपके परपेंडिकुलर Triangle के मीट करें, इंटरसेक्ट करें, उसे ऑर्थो सेंटर कहते हैं। जनरली ओ से रिप्रेजेंट कर सकते हैं आप। इसकी प्रॉपर्टी, एक प्रॉपर्टी है जो हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं क्वेश्चन में, वो है एंगल से रिलेटेड, जो सेंट्रल एंगल बनता है। दो परपेंडिकुलर्स के बीच का जो एंगल बनेगा ऑर्थो सेंटर पे वो कितना होगा, वो आपके थर्ड एंगल से ही रिलेटेड होता है। इस तरीके से इन सेंटर में था और एक्स सेंटर में था, बस इस बार ये सेंट्रल एंगल क्या हो जाएगा, 180 माइनस जो भी बचा हुआ एंगल होता है, ठीक है, एंगल ए।
एक और ज़रूरी बात, ऑर्थो सेंटर अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल के लिए बनाया जाए, ठीक है, ऑर्थो सेंटर एक राइट एंगल ट्रायंगल के लिए बनाया जाए, तो इसका जो ये 90 डिग्री वाला वर्टेक्स होता है ना, यहीं सेंटर हो जाएगा अगर हम सारे परपेंडिकुलर्स के इंटरसेक्शन की बात करें, क्योंकि दो परपेंडिकुलर तो आपके ये साइड्स हो गई और तीसरा परपेंडिकुलर आपका यहाँ पे बन सकता है, तो ये तीनों परपेंडिकुलर एक तरीके से इस वर्टेक्स पे ही इंटरसेक्ट कर। सरकम सेंटर क्या होता है? सरकम सेंटर से जुड़ी काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। सबसे पहले सरकम सेंटर को समझना ज़रूरी है, बहुत जगह मिस इंटरप्रेट करके डायग्राम बने हुए हैं सरकम सेंटर के। सरकम सेंटर वो पॉइंट होता है जहाँ पे तीनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स मिलते हैं ट्रायंगल के, ठीक है। यानी कि इस पॉइंट से मैंने इस साइड पे परपेंडिकुलर भी बनाया और वो इस साइड को बाइसेक्ट भी कर रहा है, ठीक है। ऐसे ही इस पॉइंट से मैंने इस साइड पे भी परपेंडिकुलर बनाया जो बाइसेक्ट भी कर रहा है। तो तीनों साइड को जो परपेंडिकुलर भी हो और बाइसेक्ट भी करे, वो तीनों जहाँ पे जुड़ते हैं उसे हम कहते हैं सरकम सेंटर। इसको आप सी से जनरली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। फ़र्क क्या है जो मैं आपको बता रहा था कंफ्यूजन, बहुत जगह आपको डायग्राम ये कैसा मिलेगा, आपको डायरेक्ट वर्टेक्स से होते हुए ही ये डायग्राम मिलेगा, ठीक है। ज़्यादातर बुक्स में इसी तरीके का डायग्राम दिया, बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे वर्टेक्स से कोई लेना देना नहीं है इसका। वर्टेक्स वाली ये डैश लाइन्स है और यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि ज़रूरी नहीं है कि वो डैश लाइन की डायरेक्शन में ही आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्ट, तो ये बस इस सेंटर से अराइज होती हैं ये लाइन, ठीक है। क्योंकि अगर आपने इस तरीके का बना दिया कुछ तो ये तो हमारा ऑर्थो सेंटर हो गया ना, और ज़रूरी नहीं है कि परपेंडिकुलर जो जाए साइड पे वो आपकी साइड को बाइसेक्ट ही करे। तो कुछ इस तरीके से जानना ज़रूरी है, ये बेसिक नॉलेज के लिए आपके लिए है कि ये वर्टेक्स से नहीं होके जाते, ठीक है। और सरकम सेंटर है तो इसके अराउंड सर्कल भी बना सकते हैं, तो ये जो सर्कल बनता है इसे सरकम सर्कल कहते हैं, और ये आपके तीनों वर्टिसेस जो होते हैं ट्रायंगल के ए बी और सी, ये इस सर्कल के सरकमफ्रेंस पे रहते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कुछ फॉर्मूले की जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। सबसे पहले रेडियस का क्या फॉर्मूला होता है? रेडियस का फॉर्मूला होता है A B C upon four into area of triangle, A B C upon four delta, ठीक है। ये पहला फॉर्मूला है, काफ़ी जगह इसका क्वेश्चंस पूछा जा चुका है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप छान के देखेंगे तो इसके क्वेश्चंस आए हुए हैं। दूसरी बात, जो सेंटर पे एंगल बनता है वो मैंने आपको बता दिया है, वो क्या होता है, जैसे इन सेंटर के लिए होता है 90 plus A by two, ex centre के लिए 90 minus A by two, ortho centre के लिए 180 माइनस ए, वैसे ही इसके लिए होता है ट्वाइस ऑफ एंगल ए, यानी कि एंगल ए अगर 70 है तो ये सरकम सर्कल के सेंटर पे जो एंगल बनेगा बाकी दो वर्टेक्स के द्वारा वो हो जाएगा ट्वाइस ऑफ 70 यानी कि 140, ठीक है।
तीसरी जो प्रॉपर्टी है ये भी काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी है। अगर मुझे डायरेक्टली सरकम रेडियस निकालना हो और मुझे एक एंगल और एक साइड के बारे में पता हो, ठीक है, मान लीजिए आपकी ये ट्रायंगल है ए बी और सी, ठीक है, ये एंगल आपको गिवन है कि ये एंगल 30 डिग्री है और इसका अपोजिट साइड आपको पता होना है, इसकी अपोजिट साइड मान लीजिए 10 है। अब मुझे बोल दिया जाए सरकम रेडियस निकालने को, तो मैं यहाँ से डायरेक्टली क्या कर सकता हूँ, side upon sine thirty is equal to twice of circum radius, ठीक है। पूरा नहीं सॉल्व करेंगे, बस एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। इस तरीके से क्वेश्चन में आपको दे सकता है। जब भी एक एंगल दिया हो और उसके अपोजिट साइड की डायमेंशन दिया हो और सरकम रेडियस की बात कर रहे हैं तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं डायरेक्टली इस फॉर्मूले से, फिर आपको बाकी दोनों साइड्स या एरिया की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, जो सेकेंड लाइन का फॉर्मूला है। तो ये हो गई सरकम रेडियस की बातें। एक और बात है, अभी फोर्थ प्रॉपर्टी को छोड़ दीजिए, फिफ्थ प्रॉपर्टी पे आते हैं। अगर मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दूं, ठीक है, और सरकम सर्कल बनाऊं, तो सरकम सर्कल पे क्या होता है, तीनों वर्टेक्स आपके सरकमफ्रेंस पे रहते हैं। ये वाला एंगल 90 डिग्री है। आपने सर्कल्स अभी नहीं पढ़ा है, बट मैं बता दूं सर्कल्स की एक प्रॉपर्टी है, अगर डायमीटर के दोनों पॉइंट्स द्वारा सरकमफ्रेंस पे एक एंगल सबटेंड किया जाए, ठीक है, मान लीजिए ये हमारा डायमीटर है सर्कल का और सरकमफ्रेंस पे एंगल सबटेंड करते हैं तो ये 90 डिग्री होता है और ये केवल डायमीटर वाली लाइन ही सबटेंड कर सकती है, कोई और कॉर्ड आपकी नहीं कर सकती। तो बस अभी के लिए इतना जानिए, यानी कि अगर मैं राइट एंगल ट्रायंगल पे सरकम सर्कल बनाता हूँ तो ये आपका डायमीटर हो जाएगा और डायमीटर अगर हाइपोटेन्यूज हो जाएगा तो हाइपोटेन्यूज का आधा आपका क्या हो जाएगा, सरकम रेडियस, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे दिया है, for a right angle triangle directly आपका हाइपोटेन्यूज बाई टू हो जाएगा सरकम रेडियस। एंड अगर इन सेंटर की बात करें तो इन सेंटर का भी राइट एंगल ट्रायंगल के लिए एक स्पेसिफाइड फॉर्मूला है, वो मैंने सोचा कि इसी के साथ कवर करवा दूंगा आपको। इस तरीके से इन सेंटर का सर्कल बनेगा, इन सर्कल, तो इसका फॉर्मूला डायरेक्टली होता है A plus B minus C by A plus B क्या होंगी, जो आपकी परपेंडिकुलर और बेस है वो दोनों साइड्स का सम और आपकी हाइपोटेन्यूज माइनस होगी डिवाइड बाई टू, ठीक है। ओके, यहाँ पे मेंशन्ड भी है, अगर आपने स्क्रीनशॉट लिया है तो ये नोट्स में लिख लीजिएगा कि ये जो सी है जो माइनस करेंगे वो हाइपोटेन्यूज है। इसके बाद अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल है तो जैसे ही इन सेंटर के लिए मैंने फॉर्मूला बताया था, क्या था, A upon two root three, उसी का डबल कर दीजिए तो आपको सरकम रेडियस मिल जाएगा ए अपॉन रूट थ्री। अच्छा, एक ये भी चीज़ है, अगर एक ट्रायंगल है जो फॉर्म होता है ट्रायंगल एबीसी के अंदर ही, ये कैसे फॉर्म हो रहा है, सारे मिड पॉइंट्स हमने ले लिए, पी क्यू आर ये मिड पॉइंट्स है सारी साइड्स के, इनको जोड़ दिया गया और फिर इसमें सारे परपेंडिकुलर्स बना दिए, ठीक है। पी क्यू आर ट्राइंगल में परपेंडिकुलर्स बना दिए, यानी कि ये ऑर्थो सेंटर हो गया पी क्यू आर का। तो अगर ये इस अंदर वाले ट्राइंगल का ऑर्थो सेंटर है तो यही पॉइंट बाहर वाले ट्राइंगल ए बी सी के लिए सरकम सेंटर हो जाता है, ठीक है। इससे रिलेटेड कभी कोई क्वेश्चन पूछा तो नहीं गया, बट हो सकता है एग्जाम में थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी आजकल, जैसे आपने सी सी एच एस एल 2021 में देखा होगा, पूछे जाते हैं, तो हो सकता है पूछ लिया जाए। तो बस दिमाग में रखिए कि ये चीज़ भी होती है। अभी एक चीज़ और बची है लास्ट, इसके बाद हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Relation between centres of triangle. यहाँ पे आपको एक लाइन दिख रही है, इसे कहते हैं यूलर लाइन। यूलर लाइन में आपका ये हो गया ऑर्थो सेंटर ओ, जी हो गया सेंट्रॉइड और सी हो गया सरकम सेंटर, ठीक है। एक लाइन बनाई जाएगी अगर किसी भी ट्रायंगल की रिलेटेड, तो आप इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये यूलर ने खोज की थी और डायरेक्टली आपको ये मिल जाएगा O G is to G C is equal to two is to one, ठीक है। तो कभी-कभी इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछ सकता है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, ये काफ़ी स्पेसिफिक प्रॉपर्टी है कि अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल है तो आपके सारे centers एक ही पॉइंट पे रहेंगे, ठीक है। चाहे वो इन सेंटर हो, ऑर्थो सेंटर हो, कोई भी सेंटर हो, वो सारे एक ही पॉइंट पे रहेंगे, सारे centers एक ही तरीके से एक्ट करेंगे। क्योंकि इक्विलैटरल ट्रायंगल के लिए आपका एंगल बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर, मीडियन सब एक ही लाइन द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। अब आ जाए आइसोसेलेस पे, ठीक है। आइसोसेलेस के पास थोड़ी सी कम स्पेशल प्रॉपर्टीज होती हैं इक्विलैटरल से, तो इसके centers भी सारे एक ही लाइन पे बिलोंग करेंगे, बट ऐसा नहीं है कि एक ही पॉइंट पे बिलोंग करेंगे, ठीक है। ये एक सीधी लाइन पे ही सारे centers रहेंगे, बट अलग-अलग जगह रहेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे सारे centers थे और इन सारी प्रॉपर्टीज़ थी। थोड़ा सा हैवी सेशन है बट बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको सारी प्रॉपर्टीज़ याद करना बहुत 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 ज़रूरी। क्वेश्चन नंबर वन काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। आपको दिया गया है एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, ठीक है। इन सारे के लिए फिगर्स बनाना आपको ज़रूरी नहीं है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, बट क्योंकि पहली बार कर रहे हैं तो एक बार समझाने के तौर पे मैं आपको बता दे रहा हूँ। एंगल पी और आर के बाइसेक्टर्स मिल रहे हैं जहाँ पे आपको ये स्पेसिफाई नहीं किया गया ये क्या पॉइंट है, मैं मान लेता हूँ एम, ठीक है। यहाँ पे ये एंगल बना रहे हैं 127। अगर एंगल बाइसेक्टर्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं, अगर दो भी हैं तो भी ये एम पॉइंट मेरा क्या हो जाएगा, इन सेंटर हो जाएगा, क्योंकि अगर तीनों जहाँ इंटरसेक्ट करेंगे तो दो भी वहीं पे इंटरसेक्ट करेंगे, है ना। तो ये एंगल पी एम आर आपका इन सेंटर वाला एंगल होगा। तो मैंने इससे रिलेटेड आपको प्रॉपर्टी बताई थी, जो थर्ड एंगल बचा रह जाता है, angle M is equal to क्या होगा, basically 90 plus Q by two. और आपसे एंगल क्यू की बात पूछ रही है, एंगल एम ऑलरेडी दिया हुआ है, 127 माइनस नब्बे into two is equal to Q हो जाएगा, यानी कि सैंतीस दूनी चौहत्तर, चौहत्तर डिग्री आपका सही आंसर।
क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। अगेन आपको कोई क्वेश्चन दे रखा है इन सेंटर से रिलेटेड, एंगल बाइसेक्टर्स है, इससे रिलेटेड बहुत स्कोरिंग इजी क्वेश्चंस आते हैं। एंगल ए दे रखा है छाछठ डिग्री, एंगल बी दे रखा है पचास डिग्री। अगर दो एंगल पता है तो तीसरा एंगल भी जान सकते हैं। तो सोलह हो गया, यानी कि ये कितना हो जाएगा चौंसठ। अभी आपको बोल रहा है बी और सी के बाइसेक्टर्स मिल रहे हैं पी पे, यानी कि ये पी आपका क्या हो गया, इन सेंटर हो गया। आपसे क्या पूछा जा रहा है बताइए, बीपीसी, बीपीसी ये कितना हो जाएगा, एंगल बीपीसी भी डायरेक्टली 90 प्लस ए बाई टू आप लिख सकते हैं। समझ में आ रहा होगा अभी आपको फिगर, यानी कि 90 प्लस 33 123 माइनस एंगल पीसीए। पीसीए क्या है, अब क्योंकि ये एंगल बाइसेक्टर की लाइन है तो एंगल पीसीए क्या हो जाएगा, एंगल सी का आधा यानी कि 32, तो ये कितना हो जाएगा 93 माइनस टू 91। Question number three, triangle ABC. अब ये क्वेश्चन देखिएगा, इसमें ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर दोनों इन्वॉल्व हैं। अच्छा क्वेश्चन है और ये पिछले दो तीन साल से ये क्वेश्चन लगातार पूछा जा रहा है। ए बी सी ट्राइंगल है, एंगल ए आपको दे रखा है पचास। अभी यहाँ क्या हो रहा है, परपेंडिकुलर्स ड्रॉ किए जाते हैं, बी ई भी परपेंडिकुलर है और सी एफ ये भी परपेंडिकुलर, यानी कि ये कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, कुछ दिया हुआ है, एच पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो ये एच हमारा क्या हो जाएगा, ऑर्थो सेंटर, सारे परपेंडिकुलर जहाँ इंटरसेक्ट करते हैं। अगर मैं डायरेक्टली आपसे पूछूं क्वेश्चन आगे बिना देखे हुए कि ये एंगल क्या होगा, तो इसके प्रॉपर्टी मैंने आपको क्या बताई थी, 180 माइनस एंगल ए, यानी कि ये एंगल कितना हो जाएगा मेरा 130 डिग्री, एंगल एच 130 हो जाएगा, एच भी नहीं बी एच सी, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, आपको दिया हुआ है कि बाइसेक्टर ऑफ एच बी सी, यानी कि ये जो एंगल है इसके बाइसेक्टर और ऐसे ही एच सी बी, ये जो एंगल है इसके बाइसेक्टर, ये मिल रहे हैं कहीं जाके पी पे। अगर मैं ट्रायंगल एच बी सी की बात करूं, ट्रायंगल एच बी सी के दो एंगल बाइसेक्टर्स पी पे मिल रहे हैं, तो इस ट्रायंगल के लिए पी क्या हो जाएगा, इन सेंटर हो जाएगा। और आपसे बी पी सी की वैल्यू पूछी जा रही है, एंगल बी पी सी इस बार क्या हो जाएगा, देखिए सामने आपके आंसर, अगर ये ट्रायंगल है और इसका ये इन सेंटर है तो इसका थर्ड एंगल कौन सा बचा, एंगल एच, तो 90 plus angle H by two, यानी कि 90 प्लस 130 बाई टू यानी कि पैंसठ, एक सौ पचपन डिग्री। ठीक है, हो सकता है ऑप्शंस यहाँ आपको ना दिख रहे हो, ऑप्शंस थे 100 डिग्री, 120 डिग्री, 115 डिग्री और 155 डिग्री, तो 155 डिग्री आपका सही आंसर हो।
क्वेश्चन नंबर फोर हाल ही में पूछा गया टीयर टू में क्वेश्चन है और बहुत अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको तीन, तीनों साइड्स दे रखी हैं, ए बी अड़तालीस है, बी सी पचपन है, ए सी तिहत्तर है। अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे आपको मेंशन नहीं है और मैंने इससे रिलेटेड क्वेश्चन पहले भी करा रखा है, इसीलिए ये मेरा राइट एंगल ट्रायंगल की साइड, पाइथागोरस ट्रिपलेट्स हैं ये, आपको ये सारे पता होने चाहिए। तो दो जो छोटी साइड्स हैं उनको ले लेते हैं बेस परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज हो जाएगी मेरी सेवेंटी। आपको बोला जा रहा है अगर ओ सेंट्रॉइड है ट्रायंगल का तो बताइए ये ए बी और सी साइड्स हैं, ए सी सबसे लंबी है, मैं मान लेता हूँ ये मेरा सेंट्रॉइड बना, मीडियन बना, ये है बी एन और यहाँ पे कहीं मेरा सेंट्रॉइड होगा ओ, ठीक है। तो आपसे बी ओ की लेंथ पूछी जा रही है, ठीक है। ये मेरा मीडियन है तो ये बाइसेक्ट करेगा, है ना। अब मीडियन एक राइट एंगल ट्रायंगल के लिए क्या हो जाएगा, अगर मैं यहाँ से एक सर्कल ड्रॉ कर दूँ, सरकम सेंटर, सरकम सर्कल, मैंने इसकी प्रॉपर्टी आपको बताई थी कि सरकम सर्कल का सेंटर जो है राइट एंगल ट्रायंगल के लिए हाइपोटेन्यूज पे ही रहता है और ये इसका रेडियस जो है हाइपोटेन्यूज बाई टू होता है। अगर ये सेंटर है इस सरकम सर्कल का और यहाँ पे पॉइंट बी ये सरकमफ्रेंस पे है, तो एन बी एक तरीके से क्या हो गया, रेडियस ही हो गया, सरकम रेडियस हो गया एक तरीके से। तो ये क्या हो जाएगा seventy three by two again, ये भी इक्वल हो जाएगा ए एन और एन सी के। बात समझ में आ रही है आपको? बस ये याद रखना ज़रूरी है इस क्वेश्चन के ज़रिए कि अगर ऐसा क्वेश्चन आता है राइट एंगल ट्रायंगल का और मीडियन यहाँ 90 डिग्री वाले एंगल से जा रहा है तो वो डायरेक्टली हाइपोटेन्यूज बाई टू हो जाएगा मीडियन की साइड। बट आपसे बी ओ की लेंथ पूछ रहा है तो सेंट्रॉइड किस रेशियो में बांटता है, two is to one ratio में बांटता है अपने मीडियन को। तो ये बी ओ आपका बड़ा पार्ट है तो ये क्या हो जाएगा इंटू टू बाई थ्री, यानी कि सेवेंटी थ्री बाई थ्री, ये क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री थ्री ऐसा करके। तो आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री। अच्छे लेवल का क्वेश्चन था ये। डायरेक्टली आप इसे अब याद रख सकते हैं कि मेरा मीडियन अगर इस तरीके से होगा तो डायरेक्टली हाइपोटेन्यूज बाई टू।
ये क्वेश्चन सी एच एस एल का है, बट अच्छा क्वेश्चन है, फॉर्मूले इसमें दो यूज़ हुए हैं। एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है, उसकी साइड दी है अट्ठारह रूट थ्री। आपको डिफरेंस बताना है इन रेडियस और सरकम रेडियस के बीच। तो इन रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है इक्विलैटरल ट्रायंगल के लिए? Side upon two root three, और सरकम रेडियस का फॉर्मूला होता है साइड अपॉन रूट। तो अगर मैं इन दोनों को बिना कुछ वैल्यू डाले अगर अभी करता हूँ तो ऑटोमेटिकली मुझे आंसर क्या मिलेगा, ए अपॉन टू रूट। तो ये इन दोनों का डिफरेंस है और यहाँ पे अभी मैं डायरेक्टली साइड डालूंगा eighteen root three upon two root three, तो ये आंसर क्या आ जाएगा, नाइन। ये सिंपल सा छोटा सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक राइट एंगल ट्रायंगल है again, A B C, angle B ninety degree है। इसमें ए बी और बी सी की लेंथ आपको दी है तेरह और चौरासी, आपको इन रेडियस बताना है। इन रेडियस के बारे में मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था राइट एंगल से रिलेटेड, राइट एंगल ट्रायंगल से रिलेटेड। इन रेडियस का फॉर्मूला होता है A plus B minus C, यानी कि हाइपोटेन्यूज माइनस होती है, बाकी दोनों प्लस होते हैं। आपको हाइपोटेन्यूज निकालना पड़ेगा पाइथागोरस थ्योरम से। अगर आपको ट्रिपलेट्स पता है हंड्रेड तक के, डबल डिजिट तक के, तो आपको पता होगा तेरह, चौरासी और पिचासी ट्रिपलेट्स होते हैं। तो इन रेडियस आपका क्या हो जाएगा डायरेक्टली, तेरह प्लस चौरासी माइनस पिचासी बाई, तो सारा आपका कैलकुलेशन का पार्ट था ये पिचासी निकालना, ठीक है, इसीलिए पाइथागोरस ट्रिपलेट्स इंपॉर्टेंट है। ये आ जाएगा तेरह माइनस एक यानी कि बारह बटे दो, आंसर आ जाएगा छः centimetre. Question number seven X centre का है। अभी देखिए आपको मैं फिगर बना के दिखा तो दे रहा हूँ, बट ज़रूरत नहीं है टाइप के क्वेश्चन में। ए बी सी एक ट्रायंगल है, ए बी को आगे बढ़ाया गया और ए सी को आगे बढ़ाया गया, ठीक है, डी और ई तक। और bisectors of C B D यानी कि ये एक्सटर्नल एंगल बी और एक्सटर्नल एंगल सी के जो बाइसेक्टर्स हैं ये इस तरीके से पॉइंट पी पे मिलते हैं। आपको एंगल ए दे रखा है अठहत्तर और अब पूछ रहा है एंगल पी की वैल्यू बताइए, तो डायरेक्टली क्या हो जाएगा ninety minus A by two, formula जो हम लोगों ने पढ़ा था ninety minus thirty nine that is fifty one. एक क्वेश्चन और है, ये क्वेश्चन के बाद हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा centres of triangle. एक ट्रायंगल एक्स वाई जेड है जिसमें एंगल वाई सिक्सटी डिग्री है। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। X Y Z, angle Y आपको गिवन है सिक्सटी डिग्री और एक्स जेड की वैल्यू दी है ट्वेंटी वन। आपको सरकम रेडियस की लेंथ यानी कि आर सी आपको फाइंड आउट करना है। तो सरकम सर्कल क्या होता है, ये जो बाहर से बनता है इस तरीके से, ये मैं रफली आपको दिखा दे रहा हूँ, और यहाँ पे कहीं इसका सरकम रेडियस होगा और ये इसका रेडियस होगा। तो कैसे निकाला जाए, केवल एक साइड है एक एंगल है। मैंने एक प्रॉपर्टी आपको बताई थी, अगर एक एंगल दिया है और उसकी अपोजिट साइड दी है तो सरकम रेडियस आप आराम से निकाल। उसका फॉर्मूला क्या होता है, twice of circum radius is equal to side upon sine of angle. ठीक है, ये दोनों बस ये बशर्त है कि इस एंगल की अपोजिट साइड होनी चाहिए, एडजेसेंट साइड नहीं हो सकती। तो twice of radius is equal to side क्या है इक्कीस, साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी क्या होता है रूट थ्री बाई टू, यानी कि ये क्या हो जाएगा twenty one into two upon root three twice of, ये टू टू कटेंगे तो इसे मैं लिख सकता हूँ seven into root three into root three upon root three. तो आंसर क्या आ जाएगा आपको, सरकम रेडियस मिल जाएगा सेवन रूट। ठीक है, तो ये थे सारे क्वेश्चंस हमारे सेंटर ऑफ ट्रायंगल से रिलेटेड। आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई हैं। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको एग्जाम्स में मिलेंगे, प्रीवियस ईयर भी और आगे भी। ये प्रॉपर्टीज़ का बार बार रिवीजन करना आपके लिए ज़रूरी है। Geometry में मैं एक बात आपको बता दूं कि Geometry ऐसा चैप्टर है जिसमें सारी प्रॉपर्टीज़ पढ़ते पढ़ते जब आप एंड करेंगे चैप्टर, ऑलमोस्ट आपको सौ डेढ़ सौ प्रॉपर्टीज़ हो जाएंगी। ठीक है, जिसमें से चालीस पचास ऐसी प्रॉपर्टी रहेंगी जो आप हो सकता हो पहली बार पढ़ रहे हो या बहुत साल बाद पढ़ रहे हो। तो इसका साइक्लिक रिवीजन एग्ज़ाम के पहले तक आपको बहुत ज़रूरी है, यानी कि कम से कम मेरा मानना है कि आपको चार से पाँच बार ये सारे फॉर्मूले खुद से लिखने चाहिए। जैसे कि एंगल से रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो सारे centers लिखिए, पांचों centers, और बगल में एक टेबल बनाइए, उसमें लिखिए कि सेंटर एंगल का क्या फॉर्मूला है हर सेंटर। ऐसे ही सेंटर जो है साइड्स को किस, या मीडियन और एंगल बाइसेक्टर्स को किस रेशियो में बांट रहा है, अगर वैसा कोई फॉर्मूला है तो लिखते जाइए। इस तरीके से टैबुलर फॉर्मेट में आप अपने फॉर्मूलोज को लिखिए और छोटे-छोटे नोट्स बना के चार पांच पन्ने में ये पूरी Geometry के नोट्स बनाइए, और इसी तरीके से आपके सारे फॉर्मूले बार-बार रिवाइज होते चलेंगे। जो फॉर्मूले आपको कठिन लग रहे हैं उसके आगे आप स्टार या एस्ट्रिक्स लगा सकते हैं और उसको बार-बार रिवाइज कर सकते हैं। तो उसको आप जितना रिवाइज करेंगे उतना ही आसान रहेगा आपको क्वेश्चंस में उन फॉर्मूलों को अप्लाई करना। चलिए मैं विदा लेता हूँ और आपसे मिलूंगा नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you and all.